अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope everyone is doing good. सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, भले चंगे होंगे। मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली अपनी अपनी लाइफ एंजॉय कर रही होगी। Welcome back to another day and another video by anayaumairvlogs। आज का vlog मैंने स्पेशली उन लेडीज़, उन हाउसवाइफ्स, उन लोगों के लिए जो है डिज़ाइन किया है जो कि कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में Depression, Anxiety और स्ट्रेस का सामना कर रहे होते हैं। आपने vlog को पूरा देखना है। इसमें मैं आपसे कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूंगी जिनको आप अपनी लाइफ में ऐड करके Depression, Anxiety और स्ट्रेस से छुटकारा पा सकते हैं। और साथ में एक हीलिंग पावर, एक ऐसी सूरत है जिसको आप रेगुलरली सुनेंगे तो वो आपको बहुत इफ़ेक्ट करेगी, बहुत उसका इम्पेक्ट होगा आपकी dailylife पे, to overcome stress, anxiety and things like this. Being a housewife means ढेर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो आपके कंधों पे होती हैं। आपको घर के काम भी देखने होते हैं, अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन सब का ख्याल करना होता है, हस्बैंड का, बच्चों का। अगर आप जॉइंट फैमिली सिस्टम में रह रहे हैं तो अपने इन लॉज के साथ रहते हुए उनकी जो है देखभाल या उनके लिए कोई भी काम जो आपके ज़ुम्मे होते हैं वो आपने निभाने होते हैं। देखिए, अनमैरिड जो लड़कियां होती हैं ना, उन पे उस तरह की ज़िम्मेदारियां, उस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती जो being a wife, being a being a daughter in law या बीइंग अ मदर एक जो है हाउस वाइफ रोल्स निभा रही होती है। और इन तमाम चीज़ों में हम जिस चीज़ को सबसे ज़्यादा इग्नोर करते हैं वो होती है हमारी मेंटल हेल्थ। जब हमारी जो मेंटल हेल्थ वो ख़राब होती है तो आपको जो है ना स्ट्रेस की जो है आप फीलिंग ऑफ आइसोलेशन होती है और साथ में इवन आपको Depression भी समटाइम स्टार्ट हो जाता है। अगर आप आ, को लग रहा है कि आप इस किस्म की जो है किसी किस्म की स्ट्रगल या इन चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं तो believe me you are not alone. मुझे हर, हर मतलब अगर आप मेरी ज़ात का पूछें, आप मेरा लाइफस्टाइल देखते हैं, सब कुछ देखते हैं मेरे वीलॉग्स में, मुझे भी समटाइम स्ट्रेस होता है, Depression होता है, Anxiety होती है। इन तमाम चीज़ों को मैं भी फेस करती हूँ। इन तमाम चीज़ों को आप कैसे ओवरकम कर सकते हैं, एक फुलफिलिंग लाइफ कैसे एंजॉय कर सकते हैं और अपनी लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस कैसे ला सकते हैं, ये तमाम चीज़ें मैं आज की वीडियो में बात करना चाह रही हूँ। तो आपने वीडियो एंड तक देखनी है, सारी देखनी है और कोई चीज़ आपको लगे कि समझ नहीं आई तो you can let me know in the comment section down below. अच्छा, मैं आपको बताऊं कि शादी से पहले की और शादी के बाद की लाइफ में बहुत फ़र्क होता है। शादी से पहले की जो लाइफ होती है ना, उसमें आपको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं होती। शादी होते ही आप पे बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आन पड़ती हैं। और शादी के बाद जो है ना, मेरे ख़्याल से हर लड़की को डिफरेंट फेजेस से गुजरना पड़ता है। कोई ना कोई फ़ेज़ लाइफ में ऐसी ज़रूर आती है जिससे आपको Depression, Anxiety हो जाती है। मैं ये नहीं कह रही कि सिर्फ शादी के बाद ही आपको प्रॉब्लम्स फेस करने होते हैं, शादी से पहले भी आपको माँ बाप के साथ रहते हुए भी आ, कोई ना कोई Anxiety हो सकती है, किसी किस्म का Depression हो सकता है, कोई लाइफ में फेलियर होता है जो कि आपको, जिसकी वजह से आपको स्ट्रेस हो सकता है और लेटर और Anxiety और Depression हो सकता है। तो ये vlog उन लड़कियों के लिए भी है जिनको शादी से पहले Depression, Anxiety और इन तमाम चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है, और उन लोगों के लिए तो है ही जो कि शादी के बाद भी इन चीज़ों को फेस कर रहे हैं।
जो अनमेरिड लड़कियाँ होती हैं ना, उनको जो है नॉर्मली उस तरह के प्रॉब्लम्स फेस नहीं करने पड़ते। लाइक उनको छोटे मोटे एक दो प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, उनको फाइनेंशियली कोई चीज़ लेनी हो, बाय करनी हो मार्केट से, तो मे बी फाइनेंशियली कोई इशू हो, या यूनिवर्सिटी गोइंग लड़कियाँ हैं तो उनके रिजल्ट्स का, एग्ज़ाम्स का Anxiety या Depression हो सकता है। लेकिन शादी के बाद जो है लाइफ टोटली चेंज होती है, आपको कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ प्रॉब्लम्स लाइफ में आते ही आते हैं। अगर आपको जो है इन लॉज अच्छे मिल गए हैं तो मे बी आपको आपके हस्बैंड में कोई प्रॉब्लम हो, आ, लेकिन आपके पास पैसा है तो आपका हस्बैंड जो है आपको चीट कर रहा हो, इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बच्चों की हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें होती हैं। इसके अलावा आप कह सकते हैं कि आ, कुछ लोगों को फाइनेंशियली शादी के बाद बहुत से सारे इश्यूज़ फेस करने पड़ते हैं। कुछ लोग फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग हैं, कुछ लेडीज़ फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, तो उनका जो हस्बैंड उनको ऐसे मिल जाता है जो चीट कर रहा होता है, जो आपके साथ वफ़ादार नहीं होता, सिंसियर नहीं होता। आपके पास पैसा बहुत है तो औलाद नहीं है, और इस तरह के बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं। आप मेरे वीलॉग्स देखते हैं, आप मेरा लाइफस्टाइल देखते हैं, आप सोचते होंगे कि इसको क्या Depression हो सकता है, इसको क्या Anxiety हो सकती है, बट बिलीव मी, मेरा ख़्याल से लाइफ के किसी ना किसी स्टेज पे हर लेडी को, हर लड़की को, हर बंदे को कहीं ना कहीं Depression, Anxiety और इन तमाम चीज़ों का सामना करना पड़ता है। इस तरह के दुनिया में करोड़ों लाखों लोग हैं जिनको इन तमाम फेजेस से गुज़र रहे होते हैं। देखिए, हर इंडिविजुअल के जो है ना प्रॉब्लम्स वेरी करते हैं। किसी को हैप्पीली मैरिड कपल होता है, पैसा दौलत सब कुछ होती है, बट उनके पास औलाद की नेमत नहीं होती। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको इन लॉज अच्छे नहीं मिलते या हेल्थ के बहुत सारे इश्यूज़ फेस कर रहे होते हैं। तो हर बंदे के प्रॉब्लम्स, हर इंडिविजुअल के प्रॉब्लम्स जो हैं एक से दूसरे से वेरी करते हैं, बट प्रॉब्लम्स हर किसी की लाइफ में होते हैं। तो हम क्या करते हैं कि हम जो है ना अपने इन प्रॉब्लम्स का ढोल बजाना शुरू कर देते हैं। जो स्ट्रेस, Anxiety और Depression हमें हो रहा होता है, हम उसका जो है ना ढोल बजाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने कोई नियर बाय में लाइक मोहल्ले वाले से जाके जो है उससे डिस्कस करेंगे, हमें वहाँ से तसल्ली नहीं होगी तो हम जाके किसी और बंदे से डिस्कस करेंगे। If you are working woman, if you are working person, आप जाके अपने कोलीग से वो Depression, Anxiety और तमाम अपना जो भी प्रॉब्लम है उसको शेयर करेंगे। तब भी तसल्ली नहीं होगी तो आप कोई थर्ड फोर्थ पर्सन ढूंढेंगे एंड सो ऑन। या फिर हम इस किस्म के कोई वजीफ़े करना शुरू कर देंगे। किसी ने अमल बता दिया कि आप ये अमल चालीस दिन कर लें, तीस दिन कर लें, पाँच दिन कर लें, दस दिन कर लें। लेकिन असल चीज़ जो आपको करनी चाहिए ना, आ, हमें अपना कनेक्शन अल्लाह से बनाना चाहिए। हम ये नहीं करते, हम इधर उधर जो है अपने प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढते रहते हैं और हम अपनी लाइफ में अल्लाह से मदद नहीं मांगते, हम नमाज़ नहीं पढ़ते, हम इस किस्म की चीज़ें करते हैं। आ, आ, शायद हम ये इसलिए करते हैं कि शायद हमें अल्लाह से उस तरह का रिस्पॉन्स नहीं मिलता। लाइक आप अपनी किसी फ्रेंड से बात करते हैं, किसी से कोई डिस्कशन करते हैं, तो बदले में वो आपको जो है रिस्पॉन्ड करता है, आपकी बातों का आंसर करता है। तो क्या होता है, हमें अल्लाह की तरफ से इस तरह से बैक टू बैक रिस्पॉन्स नहीं आता।
तो आ, होता क्या है कि हम जो है लोगों से बातें करना शुरू कर देते हैं, लोगों को अपने प्रॉब्लम्स बताना शुरू कर देते हैं और फिर रिस्पॉन्ड में क्या हो कि कोई किसी को भी आप अपनी अपनी प्रॉब्लम शेयर की है ना, वो दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन अपने पेट में रख लेगा, बट लेटर ऑन वो जो है फिर एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे आपकी बात जो है वो इधर से उधर होती है और आपको पता भी नहीं होता कि आपकी बात एक बंदे से सौ बंदों तक कैसे पहुंच गई। I agree कि आपको लाइफ में कोई ना कोई ऐसा ज़रूर बंदा चाहिए होता है जिससे आप अपनी खुल के हर चीज़ डिस्कस करें, हर चीज़ में मशवरा मांगें, हर चीज़ में जो है रहनुमाई लें। आ, तो I agree कि आपको कोई ना कोई एक बंदा चाहिए होता है जो आपको और कुछ नहीं तो आपको मॉरल करेज कर सके, मोटिवेट कर सके, आपको इनकरेज कर सके और आपके उस फेस से निकलने में आपको हेल्प आउट कर सके। लेकिन हर किसी के आगे अपने रोने रोना, अपनी मुश्किलात का तज़किरा करना, आ, इसका आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होता, उल्टा आपको नुकसान ही होता है। क्योंकि देखिए हमारे जितने भी लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, जितनी भी Anxiety है, Depression है, उन तमाम चीज़ों का हल सिर्फ़ एक ज़ात के पास है, वो है अल्लाह ताला। तो हम उस ज़ात से रुजू नहीं करते, उस ज़ात से जो है बात नहीं करते और हम सब जगह ये ढिंढोरे पीट रहे होते हैं। तो मैं आपको एक ऐसी सूरत आज बताने जा रही हूँ जिसको सिर्फ सुनने से ही आपको इतना रिलीफ मिलेगा, आपका जो Depression है, Anxiety है, विद टाइम वो ख़ुद कम होना शुरू हो जाएगी। ये मैं नहीं कह रही, ये इस सूरत की अगर आप डिटेल सुने जाके डॉक्टर इसरार अहमद आ, को सुने आप इस सूरत से रिलेटेड उनकी सारी तमाम बातें। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक टाइम वक्त आया था जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही नाजिल होना कुछ अरसे के लिए जो है रुक गई थी, बंद हो गई थी, तो उस टाइम पे ये सूरत नाजिल हुई थी। देखिए मैं अब जो बात करने जा रही हूँ ना, बीइंग अ मुस्लिम में भी आप उसको आपको बुरी लगे या आप उसको जस्टिफाई ना कर पाए, बट it's true. जो मैं कहने जा रही हूँ वो ये है कि जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, Anxiety और Depression में होते हैं ना, तो आपका नमाज़ पढ़ने का भी दिल नहीं करता, आपका कोई काम करने का दिल नहीं करता। आप उस टाइम मेंटली, फ़िज़िकली और इमोशनली इतने वीक हुए हुए होते हैं कि आप बात बात पर पे हर्ट हो रहे होते हैं। आप जो है आपको समझ नहीं आ रहा होता कि आप इस सारे सिनेरियो से कैसे निकलें। इस टाइम पे सिर्फ एक चीज़ जो आपको हील कर सकती है, जो आपको स्ट्रॉन्ग कर सकती है, जो आपको मोटिवेट कर सकती है और सारे फेस से बाहर निकाल सकती है, वो है अल्लाह ताला का कलाम। जैसे कि मैं आपको कह रही हूँ कि अल्लाह की तरफ से जैसे इंस्टेंट रिस्पॉन्स नहीं मिलता, back to response back to back response नहीं मिलता, तो फिर दिल नहीं करता नमाज़ पढ़ने का या कोई भी इस तरह की चीज़ करने का। लेकिन एक चीज़ इस तमाम फेज़ से निकलने के लिए जिसने मुझे थ्रू आउट हमेशा हेल्प किया है, that is सूरह दुआ। सूरह दुआ।
आ, ये एक ऐसी दुआ है, इसको मैंने तब तब जब जब पढ़ा है, जब जब सुना है, जब जब इसके तर्जुमे पे गौर किया, इसने मुझे अपने स्ट्रेस, Depression, Anxiety इन तमाम चीज़ों से ओवरकम करने के लिए हेल्प आउट किया है। जब मेरा कभी नमाज़ पढ़ने का दिल नहीं करता, जब मुझे स्ट्रेस होता है, जब अल्लाह ताला से दुआ, जब Anxiety, स्ट्रेस और Depression का बहुत सारा गलबा आपके दिमाग पे आ जाता है तो बस एक नाउम्मीदी सी हो जाती है, जो कि एक बहुत गलत बात है। अल्लाह से उम्मीद हमें कभी छोड़नी नहीं चाहिए, इंसानों से उम्मीद रखनी नहीं चाहिए और अल्लाह से उम्मीद छोड़नी नहीं चाहिए। एक्चुअली थ्रू आउट ज़िंदगी में स्ट्रगल करने के बाद, बार बार नाकामियाँ, फेलियर फेस करने के बाद कहीं ना कहीं कोई ना कोई Depression, Anxiety और जो है ये तमाम चीज़ें आपको फेस करनी पड़ती है। लाइक बहुत सारी मेरी बहनें, बहुत सारे ऐसे लेडीज़ जो घर से वर्क करने की कोशिश कर रही हैं, अगर जॉब कर रही हैं तो अपनी जॉब में जो है एक स्ट्रगलिंग फेज़ से गुजर रही है होती हैं। कुछ यूट्यूब पे स्ट्रगल कर रही हैं लाइक मी, कुछ इन लॉक्स इन लॉज के साथ कॉप अप करने की कोशिश कर रही हैं, कुछ बच्चों से रिलेटेड इश्यूज़ फेस कर रही हैं। मतलब किसी ना किसी फ़ेज़ में लाइफ के उन्हें कोई ना कोई चैलेंजेस, कोई ना कोई स्ट्रेस, कोई ना कोई Depression और Anxiety हो रही है और उन्हें रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, कंटिन्यूस फेलियर है उनकी लाइफ में। और ऐसे सिचुएशन में अगर आपका नमाज़ पढ़ने का दिल नहीं कर रहा, आ, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप नमाज़ छोड़ दें बिल्कुल और नमाज़ ना पढ़ें। कोशिश करें किसी भी तरह अपने आप को पुश करके एटलीस्ट फ़र्ज़ ज़रूर पढ़ें। I know जब आप शदीद स्ट्रेस, Anxiety और नामायूसी की हालत में होते हैं तो आपका कुछ करने का दिल नहीं करता, इवन नमाज़ भी पढ़ने का दिल नहीं करता। लेकिन मैं आपको यहाँ पे ये कहूँगी कि सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है इस जो है आपको इन तमाम चीज़ों से निकाल सकती है। तो आपने क्या करना है, सूरह दुआ सूरह दुआ सूरह दुआ को आपने अपनी लाइफ में ऐड करना है। आपने सुबह, दोपहर, शाम जब आपको टाइम मिले इस सूरत को ज़रा तर्जुमे के साथ पढ़ें और डॉक्टर इसरार का जो इसके बारे में तफसीर और तर्जुमा है उसको सुनें, सूरह दुआ सुने और साथ में आप छोटी सी सूरत है ये, अगर इसके तर्जुमे पे गौर करेंगे, इसके अल्फाज पे गौर करेंगे तो आपको ख़ुद ब खुद जो है ना अपने अंदर एनर्जी फ़ील होगी। आप उस Anxiety से, उस Depression से जो है निकलना शुरू हो जाएंगे। सूरह दुआ के ये अल्फाज, ये लफ्ज़, ये जो है तर्जुमा मेरी जो है ना स्ट्रेंथ है। मैं जब भी इस किस्म के किसी फ़ेज़ में होती हूँ मैं इस सूरत को सुनती हूँ, फिर इसका तर्जुमा सुनती हूँ, फिर डॉक्टर इसरार की तर इसकी जो है तफसीर भी सुनती हूँ। बहुत सुकून मिलता है, बहुत रिलीफ मिलता है। और तुम्हारे परवरदिगार ने ना तो तुमको छोड़ा है और ना वो तुमसे नाराज़ है, और आखिरत तुम्हारे लिए पहली हालत यानी दुनिया से बेहतर है। और तुम्हें परवरदिगार अनकरीब वो कुछ अता फरमाएगा जो कि तुम खुश हो जाओगे।
तो अल्लाह ताला ये इंसान से कह रहा है कि आपने कभी भी होपलेस नहीं होता। अंधेरा ज़रूर होता है लेकिन हर अंधेरे के बाद रोशनी है, हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो जब भी आपको कोई भी लाइफ में किसी किस्म का भी इस तरह का फेस से गुज़र रहे हैं तो आप सूरह दुआ से हेल्प लें, इसको सुनें, इसके तर्जुमे को पढ़ें और बार बार सुनें। जितना आप सुनेंगे उतना आपको सुकून और रिलीफ मिलेगा। और वो कहते हैं ना, इन अल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो आपने कभी भी होपलेस नहीं होना, मायूस नहीं होना। शदीद Depression और Anxiety में आपने इस सूरत को पढ़ना है, सुनना है और ज़िंदगी में कभी भी होपलेस नहीं होना। आ, हर रात के बाद उजाला है, हर जो है मुश्किल के बाद आसानी है, ये अल्लाह का वादा है। आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Until next time, take care of yourself. अल्लाह।